नमस्कार, PCN weekly current affair quiz में आपका स्वागत है। शुरू करते हैं आज की क्विज। पहला प्रश्न है, बासमती चावल की झुलसा एवं झोंका रोग प्रतिरोधी किस्में कौन सी हैं? बासमती अठारह पूसा बासमती अठारह पूसा बासमती अठारह या फिर उपर्युक्त सभी। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात सितरंग ने किस देश को सर्वाधिक प्रभावित किया है? बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान या फिर श्रीलंका? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, बांग्लादेश। अगला प्रश्न है, Agni prime new generation ballistic missile की मारक क्षमता कितनी है? 1000 से 2000 किलोमीटर, 2000 से 3000 किलोमीटर, 500 से 1000 किलोमीटर या फिर 200 से 500 किलोमीटर। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, 1000 से 2000 किलोमीटर। अगला प्रश्न है, पंच द प्लास्टिक ड्राइव को किसने लॉन्च किया है? आईआईटी मद्रास, आईआईटी कानपुर, आईआईटी खड़गपुर या फिर आईआईटी मुंबई। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, आईआईटी मद्रास। अगला प्रश्न है, कृषि वानिकी पर सातवीं आसियान भारत मंत्री स्तरीय बैठक की सह अध्यक्षता किसने की? नरेंद्र सिंह तोमर, पीयूष गोयल, नरेंद्र मोदी या फिर हिमांशु शर्मा। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, नरेंद्र सिंह तोमर। अगला प्रश्न है, दसवीं नेशनल क्यूब चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता है? मोहम्मद अशर चस्ती, मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद सलमान या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, मोहम्मद अशर चस्ती। अगला प्रश्न है, डीसा एयरबेस की आधारशिला किस राज्य में रखी गई है? गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, गुजरात। अगला प्रश्न है, राज्यों के गृह मंत्रियों के चिंतन शिविर का आयोजन कहां पर आयोजित किया गया? हरियाणा, पंजाब, गुजरात या फिर राजस्थान। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, हरियाणा। अगला प्रश्न है, भारत और यूरोपीय संघ ने कहां पर प्रवासन और गतिशीलता पर छठी उच्च स्तरीय वार्ता यानी एच एल डी एम एम की सह अध्यक्षता की? ब्रुसेल्स, वियतनाम, नई दिल्ली या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, ब्रुसेल्स। अगला प्रश्न है, विश्व स्ट्रोक दिवस कब मनाया जाता है? 18 अक्टूबर, 29 अक्टूबर, 22 अक्टूबर या फिर 24 अक्टूबर। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, 29 अक्टूबर। तो आज के सेशन में इतना ही। मुलाकात होगी अगले हफ्ते नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए एंड स्टे मोटिवेटेड।